हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत बढ़िया होंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है Cloud Spanner, ठीक है। और क्या होता है Cloud Spanner, कैसे काम करता है, ठीक है, हम इसकी लैब भी देखेंगे। और मैं बता दूं कि ये थोड़ा सा कॉस्टली होता है, तो आप लोग भी लैब कर लेना। बट हाँ, इस बार आपको एक चीज़ का बहुत ध्यान रखना होगा, वो है कि अगर आप लैब कर रहे हो मेरे साथ तो डिलीट करना मत भूलना, क्योंकि ये बहुत कॉस्टली होता है। ये आवरली बेस पे चार्ज करता है, ठीक है, आवरली बेस पे चार्ज करता है, मैं रिपीट कर रहा हूँ। तो चलिए इसको थोड़ा सा समझते हैं और इसकी लैब करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ठीक है, शुरू करने के लिए मैं आपको बता दूं कि Cloud Spanner होता क्या है। Cloud Spanner basically a fully managed relational database service है, ठीक है, विद अनलिमिटेड स्केल, मतलब कोई एंड नहीं है इसका, जितना ज्यादा बढ़ता जाएगा ये अपने आप को स्केल करता जाएगा, ठीक है। strong consistency इसकी कंसिस्टेंट बहुत ज्यादा है, मतलब कि जैसे कि आप समझ लो पबजी गेम होता है, तो पबजी गेम खेलते हैं, मैं खेलता हूँ, आप खेल रहे हैं, कोई अमेरिका से खेल रहा है, कोई लंदन से खेल रहा है, तो मतलब एक कंसिस्टेंट है, वो बंद नहीं होगा कि मैं खेल रहा हूँ खेल रहा हूँ बंद हो गया, ऐसा नहीं है। consistency है उसके अंदर, ठीक है, वो प्रॉपर कंसिस्टेंट होता है। तो यहाँ भी उसी consistency की बात कर रहे हैं। जैसे इसने लिखा है मिशन क्रिटिकल थिंग्स में, मिशन क्रिटिकल यहाँ मैं भूल गया था, मैंने नीचे इसका एरो का मतलब ये नहीं कि consistency को मैंने यहाँ लिखा है, ये मैं भूल गया था लिखना बीच में, तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया मिशन क्रिटिकल। मिशन क्रिटिकल से यहाँ ये कहना चाह रहा है कि उन जगहों पे यूज होता है जहां पे बहुत ही क्रिटिकल चीजें होती हैं। जैसे कि अगर मैं आपसे बोलूं गूगल पे, ठीक है, गूगल पे क्या है, बहुत ही क्रिटिकल है, ठीक है। मतलब जैसे कि अगर मैंने आपको पैसे भेजे, है ना, मेरे पास से कट गए, आपके पास नहीं पहुंचे, तो वो कहाँ चले गए, ठीक है, और फिर वो कहाँ गए, मिले कभी नहीं मिले, लाइक ऐसा कुछ नहीं है, मिशन क्रिटिकल है, ठीक है। मतलब कि आ, मैं भेजूंगा या तो आपके पास पहुंच जाएगा या तो नहीं आएगा, अगर वो कहीं बीच में स्टक होगा तो वो तीन दिन में वापस आ जाता है, ठीक है, समथिंग लाइक दिस कि बहुत ही जो क्रिटिकल कंडीशंस होती हैं वहां पे हम इसे यूज करते हैं। तो बेसिकली कहाँ मैक्सिमम कहाँ यूज होता है Cloud Spanner, गेमिंग में, लॉजिस्टिक्स में, ई कॉमर्स, इंश्योरेंस जैसी कंपनियां इसको यूज करती हैं, ठीक है। कि बहुत कॉस्टली होता है ये, आपको बिलिंग इसकी आवरली बेसिस पे होती है, और डिटेल में थोड़ा बिलिंग को हम जानेंगे नीचे, ठीक है। और जो मैंने आपसे कहा ना कि अनलिमिटेड स्केल करता है, क्योंकि अनलिमिटेड इसलिए क्योंकि हॉरिजॉन्टल है कि एक मशीन, उसी के बाद दूसरी मशीन, फिर तीसरी मशीन, फिर बनाता रहता है मशीन, कोई एंड नहीं है इसका, ठीक है। और आपको जो ध्यान देने की चीज ये है, कल को आप जॉब पे रहेंगे, आपसे आप पूछा जाएगा कि आप कब किसको Cloud Spanner के लिए सजेस्ट करेंगे और कब नहीं करना चाहिए आपको। बेसिकली आपको करना कब चाहिए, अगर उसका डेटा जो है वो चार टेराबाइट से, पहले दो टेराबाइट था, ठीक है, बट अब चार टेराबाइट से ज्यादा हो तो आप उसको Cloud Spanner बोल सकते हैं, ठीक है। अगर आपका दो टेराबाइट है, राइट, और आपने बोला कि आपके पास टू टेराबाइट्स का डेटा है, आप Cloud Spanner पे स्विच हो जाओ, तो कोई मतलब नहीं है भाई, उसका दो टेराबाइट का डेटा है, आपने चार टेराबाइट की आपको payment करनी पड़ेगी, क्योंकि मिनिमम चार टेराबाइट से स्टार्ट होता है ये, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि अगर किसी का चार टेराबाइट से ज्यादा है, लाइक चौदह है, अट्ठाईस है, चौबीस है, इस टाइप का डेटा है, दस बारह है, ठीक है, टेराबाइट्स, तो आप उसको Cloud Spanner सजेस्ट कर सकते हो। अदरवाइज मैं कहूँगा आपको Cloud SQL में रहना चाहिए, या ठीक है, तो लाइक आप समझ गए होगे, ठीक है। एडब्ल्यूएस में क्या होता है, एडब्ल्यूएस अरोरा होता है, एडब्ल्यूएस में अरोरा होता है, ठीक। Cloud Spanner बेसिकली लॉन्च हुआ था 2017 में, ठीक है। ये गूगल क्लाउड की अपनी खुद की एक सर्विस है, ठीक है। ये ट्रांसपेरेंट है काफी, synchronize replication across region and multi region configurations, मतलब ये कंटिन्यूसली सिंक्रोनाइज रेप्लिकेशन है। आप यहाँ करोगे वहां होता रहेगा, आप यहाँ बनाओगे वहां होता रहेगा। अगर आपने यहाँ पे तीन रेप्लिकास बनाए हैं, आपने मल्टी रीजन सेलेक्ट कर रखा है, तो आपके तीन यहाँ रहेंगे, तीन अमेरिका में रहेंगे, लाइक सेकंड रीजन में रहेंगे, तो मतलब आपको payment छह करनी पड़ेगी। आप यूज एक कर रहे हो, आपने तीन रेप्लिका लगाए हैं, ऊपर से मल्टी रीजन लगा रखा है। आप समझ रहे हो कि मैं payment मैं चूज यूज एक कर रहा हूँ, payment मैं तीन की कर रहा हूँ, पर अब तीन की नहीं, payment छह की कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि मैंने मल्टी रीजन लगा रखा है, है ना। तो बेसिकली हो क्या रहा है यहाँ पे, ऑप्टिमाइजेस परफॉर्मेंस, ठीक है, optimizes performance by automatically sharding the database on request, load and size of data, so you can spend less time thinking about scaling your database and more time scaling your business. भाई बहुत इंग्लिश लिख दी इसने, मैं आपको समझाता हूँ सिंपल भाषा में। इसका मतलब ये कहना चाह रहा है कि आप जब अपना आ, काम करोगे, ठीक है, देखो सिंपल सी लैंग्वेज ये कह रहे हैं कि आप अपने पे फोकस रखो, अपने काम को करो, ठीक है। यहाँ बैकएंड पे क्या हो रहा है, क्या करना है, आपको उससे मतलब नहीं होना चाहिए। आप अमेज़न के ओनर हो, आप अपनी वेबसाइट पे ध्यान दो कि आपको सेल कैसे लानी है, ठीक है, कहाँ पे आप सेल लगाना चाहते हो उस पर ध्यान दो। लोग आ रहे हैं तो सर्वर कितना जाएगा, आप सर्वर मत ध्यान दो ना, आप अपने काम पे ध्यान दो, ठीक है। आप जोमेटो के ओनर हो, आप जोमेटो पे ध्यान दो कि आपको कस्टमर कैसे एक्विजिशन आपको बढ़ानी है कि स्विगी का कस्टमर भी मेरे पास आ जाए। आप इस पे ध्यान दो ना, आपको इससे क्या फर्क पड़ रहा है कि भाई मेरे आज 500 कस्टमर एक्स्ट्रा आ गए तो मेरा सर्वर कहाँ जा रहा है। अब आप सर्वर देख लो या तो या तो अपने कस्टमर देख लो, ठीक है। तो Cloud Spanner कहता है कि आप अपने में काम ध्यान रखो, आपका scaling कितना है क्या नहीं है वो सब मैं मैनेज कर लूंगा। तो इसका बेसिक फंडा यही है जिससे आपकी परफॉर्मेंस बढ़ेगी, ठीक है। You can run instance on a regional scope और multi regional where your database is able to survive regional failures, ठीक है। मतलब बेसिकली वही है, आपके अलग अलग रीजन में रहेगा, जिसकी वजह से क्या होगा ना, सपोज करो ये आपका इंस्टेंस है, ठीक है, ये तीन जोन में बना है, zone one, zone two, zone three. जैसे मैंने आपसे कहा था ना कि अगर मैंने कोई चीज इनपुट करी, सपोज ये मेरा यूजर है, ठीक है, ये लिखा है यूजर, ये यूजर ने ए इनपुट किया, ये वन जोन वन में भी जाएगा, जोन टू में भी जाएगा और जोन थ्री थ्री में भी जाएगा, ठीक। क्यों जाएगा जोन तीनों जगह? डाला यूजर ने एक जोन में था, बट ये रेप्लिकेशन की वजह से तीन जोन में जाएगा, और ये भी तब जब ये सिंगल रीजन है, ठीक है। अगर ये कहीं और भी एग्जिस्ट करता है, क्योंकि ये स्पैनर पूरे वर्ल्ड वाइड और हर रीजन में नहीं अवेलेबल है, जिन रीजन पे है आपने वहां रेप्लिकेट कर दिया तो वहां भी आप बन जाएंगे। तो बेसिकली ये तीन नहीं बनेंगे, कितने, छह। तो वो यही कहना चाह रहा है, ठीक है, पॉइंट।
और मैंने कुछ बेसिक डिफरेंसेस लिखे हैं तीनों तीनों में। Cloud Spanner में ऐसा क्या डाल दिया गया जो कि एसक्यूएल यानी ट्रेडिशनल रिलेशन, देखो एसक्यूएल लिखा है, या NoSQL यानी ट्रेडिशनल नॉन रिलेशनल, इन दोनों में से इन्होंने क्या किया Cloud Spanner गूगल ने कि इसके जो अच्छे अच्छे पॉइंट्स थे, है ना, ये रेड कलर के अच्छे अच्छे पॉइंट्स हैं, अच्छे क्या मतलब जो उनको पॉजिटिव पॉइंट दिखे, उन्होंने वो पॉजिटिव पॉइंट्स उठा करके इसमें डाल दिए और बना दिया Cloud Spanner. Like schema, schema क्या होता है? स्कीमा बेसिकली जैसे कि मैंने टेबल बनाया, ठीक है, यहाँ लिख दिया नेम, यहाँ लिख दिया एज, यहाँ लिख दिया कि ऑक्यूपेशन, यहाँ लिख दिया क्वालिफिकेशन, ठीक है। तो ऊपर की जो हेडिंग होती है ना वो स्कीमा कहलाती है किसी टेबल की। जैसे कि यहाँ लिखा है Cloud Spanner, ट्रेडिशनल और नॉन ट्रेडिशनल, ये हेडिंग है इस टेबल की, ये टेबल है पूरा ना। सपोज अगर मैं इसको ऐसे ऐसे पैक कर दूं तो ये टेबल हो गया, राइट। अगर मैं इसको एक प्रॉपर में दिखा दूं आपको तो ये ऐसे कर दूं तो ये एक टेबल हो गया, ठीक है। और इस टेबल की ये जो ऊपर की लाइनें हो गई ये हेडिंग हो गई, तो इन्हीं को कहते हैं स्कीमा, ठीक है। स्कीमा के बाद ये कहना क्या चाह रहा है, Cloud Spanner में स्कीमा होता है, हाँ होता है, एसक्यूएल में होता है और NoSQL में नहीं होता है। जरूरी नहीं है स्कीमा इज गुड और बैड, क्योंकि NoSQL के हिसाब से schema is bad just because कि स्कीमा में स्पेस चाहिए होती है, जबरदस्ती हमें फॉर्म भरने होता है, उस जगह पे कुछ ना कुछ भरना होता है, तो ऐसा कुछ नहीं है, जो उनको सही लगा वो उन्होंने उठा लिया, ठीक है। एसक्यूएल, एसक्यूएल में होता है, ऑब्वियसली होता है, तो यहाँ से वो उठा लिया है। consistency स्ट्रांग होती है किसमें, एसक्यूएल में, है ना। मैंने आपको समझाया कंसिस्टेंट होना चाहिए, किसी भी चीज को consistency के साथ करना है, बार बार डाउन नहीं पड़ना है, लाइक तो स्ट्रांग वाला जो चीज था वो उन्होंने उठा लिया है ट्रेडिशनल रिलेशनल से, ठीक। और वो यहाँ पे नहीं थी, यहाँ पे इवेंटफुल थी, लाइक अगर जरूरत पड़ी तो ठीक है, अदरवाइज कोई बात नहीं, ठीक है। और availability इसकी हाई availability है, क्यों है वो मैंने आपको बता दिया है। ऑटो scaling करता है, हॉरिजॉन्टल scaling होती रहेगी, होती रहेगी, बनते रहेंगे ऑटो, ठीक है, जिसकी वजह से availability बढ़ जाएगी। और availability रहती है क्योंकि ये मल्टी रीजनल में रेप्लिकेट हो जाता है, है ना। तो ये NoSQL में भी होता है सेम चीज, तो उन्होंने ये उठा ली, भाई फेल ओवर हमें नहीं चाहिए, हमें हाई चाहिए था, ठीक है। स्केलेबिलिटी की बात करें, क्योंकि ये अनलिमिटेड स्केल होता है और ये वर्टिकल होता है स्केल, क्योंकि वर्टिकल में क्या होता है ना, जब स्विच होता है कि जब वर्टिकल में क्या होता है, जब एक जो मशीन है वो भर जाती है तो सेकंड में स्विच करते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, एक डाउन टाइम आता है, राइट, एक डाउन टाइम आता है। तो होता क्या है, वो डाउन टाइम को कवर अप करने के लिए, ठीक है, इन्होंने क्या किया है, हॉरिजॉन्टल पे प्रेफर किया है, ठीक। उससे क्या होगा कि हॉरिजॉन्टल क्या एक ही तरह की मशीन बनती जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं है उससे, है ना, किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ये हो गया बेसिकली ऑटो scaling, ठीक है। यहाँ रेप्लिकेशन इसमें कॉन्फ़िगरेबल था, इसमें कॉन्फ़िगरेबल था, इसमें ऑटोमेटिक इन्होंने रख दिया, ठीक है। और बेसिकली आप बता दूं जो Cloud Spanner होता है ये एसिड कॉम्प्लायंट कहते हैं इसको। ये आपसे क्वेश्चन कहीं भी पूछ सकते हैं। तो ए फॉर ऑटोमेसिटी, ठीक है, C for consistent, I for isolation and D for durability.
कहीं ना कहीं आपस में रिलेट होते हैं सबके सब, ठीक है। ड्यूरेबल कैसे हो गया कि लाइक कोई टूटना फाटना है नहीं इसमें। आइसोलेट का एग्जांपल अगर मैं बोलूँ, जैसे Gmail है, Gmail क्या करता है, Cloud Spanner पे काम करता है, ठीक। अब आपके जो मेल्स हैं वो आप ही को दिखते हैं, मेरे मेल्स हैं वो मुझे ही दिखते हैं, तो ये हो गया उसका आइसोलेशन। कंसिस्टेंस क्या है कि ऐसा नहीं है कि आ, कभी मैंने रिफ्रेश किया, सपोज आपका आ, क्या बोलते हैं, आ, आपने यूट्यूब चैनल बनाया, ठीक है, उसमें क्या होता है ना, जब लाइक्स चेक करते हैं तो जैसे हमने कोई डाली वीडियो मैंने, ठीक है, मैं कभी चेक करता हूँ कभी पंद्रह लाइक दिखाएगा, ठीक है, और अगर मैं उसको वापस से रिफ्रेश करता हूँ तो कभी चौदह हो जाते हैं, फिर पंद्रह हो जाते हैं। वो क्यों होता है मैं बताता हूँ। कभी कभी क्या होता है, एक डेटाबेस जो बनाया मैंने आपको बोला रेप्लिकेट होता रहता है, ठीक है, एक डेटाबेस ये बन गया, एक डेटाबेस ये बन गया, एक डेटाबेस ये बन गया, ठीक, ये तीन डेटाबेस हमारे पास आ गए, ठीक है। अब होता क्या है कि मैंने यूट्यूब से कोई क्वेरी मांगी कि भाई कितने लाइक्स है मेरे, तो कभी वो क्वेरी इस पे आती है, कभी क्वेरी इस पे आती है, कभी क्वेरी इस पे आती है। अब क्यों ऐसा होता है? क्योंकि जो चीज़ यहाँ अपग्रेड हो गई, सपोज मेरे पंद्रह लाइक थे, ठीक है, वो पंद्रह इस पे चढ़ गए, इस पे चढ़ गए, अभी इस पे नहीं चढ़े, इस पे चौदह दिखा रहा है, तो कभी मैंने क्वेरी डाली तो इस पे चली गई और मुझे चौदह रिटर्न आ जाता है, क्योंकि अब वो ग्लोबल लेवल पे होता है तो थोड़ा टाइम लगता है, तो लाइक आप समझ जाओगे ना, तो ये इसी तरीके से काम करता है, ठीक। इसका प्राइसिंग है वो बेसिकली डिपेंड करता है जैसे कि नंबर ऑफ नोड्स, कितने आप नोड चला रहे हो, ठीक है। आप एक नोड पे है ना चार टेराबाइट, मैंने आपको बोला फोर टेराबाइट ऑफ डेटा रख सकते हो, ठीक। उसको हम शायद यूनिट्स में कहते हैं तो थाउजेंड यूनिट समथिंग होता है, मैं आपको दिखाऊंगा जब दिखाऊंगा तब लैब में। Amount of storage that your tables that your table on secondary indexer uses, ठीक है, आप कितना स्टोरेज यूज करो टेबल पे। Amount of network bandwidth, bandwidth समझते हो आप, जैसे कि फाइव जी फोर जी ये सब बैंडविड्थ पे काम करते हैं, ठीक है। No additional charge for replication, replication बिल्कुल एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगते हैं, बट ये बेवकूफ बनाते हैं, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। अब मोबाइल है वो एंड्रॉइड बोलेगा कि मैं आपको आपको मोबाइल दे रहा हूँ बट आपको एंड्रॉइड का चार्ज नहीं ले रहा, अरे कोई लॉजिक है ये भाई, एंड्रॉइड जो इंक्लूड है ना, तुमने पैसा ले लिया ना उसका, अलग से क्या चार्ज लोगे। लिमिटेशंस, लिफ्ट एंड शिफ्ट नहीं होता है। लिफ्ट एंड शिफ्ट मतलब अगर कोई चीज माइग्रेट करनी है ऑन प्रेमाइस से उठा करके डालना है, बट आप Cloud Spanner ऑन प्रेमाइस में हो ही नहीं सकता, तो कैसे लिफ्ट एंड शिफ्ट पॉसिबल है? जो चीज हो ही नहीं सकती वो पॉसिबल ही नहीं है। अब बस उड़ थोड़ी सकती है, पॉसिबल ही नहीं है। Lots of in database business logistics triggers and stored procedures when you need less latency. अगर हमें लेटेंसी कम चाहिए तब भी हम लाइक इसको नहीं यूज करते हैं, ठीक है। यहाँ तक हो गया। अभी मैंने आपके लिए एक लैब तैयार की है और लैब के छोटे से कुछ नोट्स बनाए हैं, एक पेज का यही वाला तो, और ये ट्रायल बेसिस पे है, ठीक है। और ये लिखा है मैंने आपको delete is mandatory during lab, ठीक है। ड्यूरिंग लैब मतलब लैब के बाद आप इसको डिलीट कर देना। और जब अगर आप फ्री ट्रायल पे हो, ठीक है, आप चले गए नेक्स्ट वाले पे, जस्ट बिकॉज ऑफ कि आप प्रैक्टिस कर रहे हो, तो लैब के टाइम पे डिलीट मैंडेटरी है कि आप जब दूसरे पे गए हो तो आप अपने ट्रायल वाले को डिलीट मार देना याद से, ठीक। ये नहीं कि दूसरे पे चलेगा ट्रायल चल ही रहा है कि ट्रायल है वो तो नब्बे दिन फ्री है, तो भाई ट्रायल आपका नब्बे दिन फ्री रहेगा, बट अगर आप भूल गए, आपने दोबारा नहीं खोला, आपको जरूरत नहीं पड़ी इस पैनल खोलने की, और 91 डे हो गया, 92 हो गया, तो आपको चार्ज बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो भाई फ्री ट्रायल का भी रिस्क क्यों लेंगे, नहीं लेंगे, ठीक है। आप चाहो तो लैब कर लेना, नहीं करते हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं आपको बता दूंगा, लैब दिखा भी दूंगा, आप नोट कर लेना, कहीं भी नोट कर लेना, ठीक है। हमें कंसोल पे जाएंगे, डैश डेटा डेटा बेसिस पे जाएंगे, यहाँ से Cloud Spanner, और बेसिकली दो तरीके से रहता है, रीजनल और मल्टी रीजनल। ये फ्री टीयर में नहीं होता है, ये आपको नॉर्मल मिलेगा जब आप फ्री टीयर आपका खत्म हो जाएगा, बस ये एक ही बार मिलेगा फ्री टीयर। ये नहीं कि नब्बे दिन तक हम बना सकते हैं, हटा सकते हैं, डिलीट। एक बार आपने बनाया, आपने डिलीट मार दिया, खत्म, एक ही आपकी ट्राई बॉल थी, हो गई पूरी, ठीक है। और ये एक नोड पे चार टेराबाइट मैंने आपको बोला था, और ये ग्लोबल कंसिस्टेंट होता है, आप कहीं बैठ के चलाओ पूरे ग्लोब में, पूरे वर्ल्ड में कहीं पे भी, ठीक है। डेटाबेस में जाएंगे अपन, तो ये मैंने बनाया इसके नोट्स, और चलिए इसको अपन देख लेते हैं कि कैसे कैसे आ, मतलब लैब हमारी कैसे काम करती है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। हम आ जाएंगे अपने डैशबोर्ड पर, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद आप क्लिक कर देना डैशबोर्ड पे, और आप डैशबोर्ड पे आ जाओगे। आप आ जाओगे एक प्रोजेक्ट के अंदर। ये देखो यहाँ पे कुछ हुआ है, Cloud Platform स्टेटस एकदम सही है, ग्रीन लाइट है, ठीक है। तो अपन चलेंगे हैमबर्गर मेनू पे। यहाँ पे जाके मैंने आपको बताया था, आप यहाँ जाके भी ढूंढ सकते हो। आपको जाना होगा डेटाबेसेस के अंदर, वहां जाके आपको मिलेगा स्पैनर। यहाँ अगर आपको नहीं दिख रहा है, आपको यहाँ पे करना मोर प्रोडक्ट पे क्लिक, और आपको जाना होगा डेटाबेस, जैसे कि ये लिख रहा है कंप्यूट, ठीक है, सर्वरलेस, स्टोरेज, डेटाबेस। यहाँ पे आने के बाद आपको मिलेगा स्पैनर। आप यहाँ पे क्लिक करके भी सिंपली जा सकते हो, या फिर यहाँ सर्च कर सकते हो S P A double N E R spanner, ठीक है। यहाँ आ जाएगा, देखो स्पैन लग रहा है ना, स्पैनर जैसा ये लोगो, क्लिक कर लेना इस पे, आप आ जाओगे इस पेज पे, ठीक। अगर आपने पहले कभी यूज नहीं किया है तो आपको यहाँ लिख के आएगा स्टार्ट फ्री ट्रायल। अगर ये नहीं लिख के आ रहा है, इसका मतलब आपने इसको ओपन कर लिया होगा एक बार। अगर नहीं किया है तो हम उसकी बात कर लेते हैं, किया होगा तो हम उसकी बात कर लेंगे, ठीक है। क्लिक करूंगा मैं स्टार्ट फ्री ट्रायल ट्रायल पे, और यहाँ पे आने के बाद मैं इसका नाम डाल देता हूँ, लाइक कुछ भी डाल देता हूँ, सैम्पल स्पैनर, ठीक है। Instance ID same to same ले लेगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। कॉन्फ़िगरेशन में देखो बहुत, क्योंकि फ्री टीयर है सब जगह नहीं है, सिर्फ चार जगहों पे एलिजिबल है ये, दिल्ली, जकार्ता, फ्रैंकफर्ट और कोलंबस, ठीक है। तो मैं दिल्ली ले लेता हूँ, कहीं पे भी होगा। और ये लोकेशन का भाई देखना इसका ये भी सब चेंज होगा। अब बेसिकली हो क्या रहा है यहाँ पे, मैंने दिल्ली लिया, आप देखोगे कि मुझे कॉस्ट क्या पड़ रही है, जीरो, ड्यूरेशन नब्बे दिन, स्टोरेज दस जी बी, दस जी बी मिलती है फ्री टीयर में, ठीक है। आप इसको चूज नहीं कर सकते क्योंकि फ्री टीयर है। आप इसको, और ये देखो तीन रीड राइट रेप्लिका मिलेंगे और तीन सेपरेट जोन में मिलेंगे, ठीक है। दिल्ली के ही तीन, तीन सेपरेट जोन में, लाइक वन टू थ्री ऐसे करके, ठीक है। और इसको आप ना, ये आपका जो चेंज करोगे लोकेशन, तो यहाँ पे आपका ये भी चेंज होगा, ठीक है। ये भी देखना, ये भी चेंज होगा और यहाँ भी होगा, और जब हम फ्री टीयर खत्म करेंगे तब भी होगा। फिलहाल मैं लेता हूँ इसको दिल्ली टू दिल्ली कर लेता हूँ।
ठीक है, और इसको मैंने किया है सिंपली सेलेक्ट, और ये देखो यहाँ पे मेरा इनेबल कर दिया उसने स्पैनर का एपीआई, और यहाँ पे कह रहा है कि क्रिएट वन और मोर डेटाबेस, कि आप डेटाबेस आप बना लो, ठीक है। आप लॉन्च वॉक थ्रू भी कर सकते हो, क्रिएट माई ओन भी कर सकते हो, ठीक है। तो मैं बेसिकली क्रिएट माई ओन करूंगा, ठीक है, और डेटाबेस का नाम डाल दे, नाम दे दूंगा यहाँ पे ट्रायल डेटाबेस, ठीक है। और यहाँ पे दो ऑप्शंस हैं, गूगल स्टैंडर्ड एसक्यूएल और पोस्टग्रे एसक्यूएल। तो फिलहाल मैं गूगल स्टैंडर्ड के साथ जाऊंगा, ठीक है, और इसे हम कर देंगे सिंपली सो इंक्रिप्शन ऑप्शंस देख लेते हैं। यहाँ पे गूगल ने अपनी की दे रखी है, अगर आपके पास अपनी की है तो आप सी एम ई के ले सकते हो, कस्टमर मैनेज मैनेज्ड एनक्रिप्शन की, अदरवाइज आप सिंपली कर देना क्रिएट पे क्लिक। जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करोगे, ठीक है, आपके सामने एक ये ऐसा खुल के आ जाएगा, ठीक है। जब आपका ये खुल के आ जाता है, यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है क्रिएट टेबल का, ठीक है। यहाँ पे आप स्कीमा क्रिएट कर सकते हो। अगर आप डेटाबेसेस पे नए हो तो ये आपको प्रॉपरली बताएगा स्कीमा क्या होता है, हेडिंग बताएगा, ठीक है, वहां से आप कर सकते हो, या फिर आप सिंपली क्रिएट टेबल पे क्लिक कर सकते हो और यहाँ पे आप अपना एक टेम्पलेट डाल सकते हो। अगर आप टेम्पलेट में आपको आइडिया दूं तो मैं यहाँ पे सिंपली कर देता हूँ, यहाँ पे आ जाएंगे अपन, ठीक है, और यहाँ पे आ करके सपोज मैं उठा लेता हूँ ये टेबल का एक छोटा सा है गूगल एसक्यूएल का है ये। मैंने यहाँ किया सिंपली इसे कॉपी और इसको मैंने किया सेलेक्ट ऑल हटा के इसको, और यहाँ मैं कर दूंगा पेस्ट और इसे कर दूंगा सबमिट, ठीक है। जैसे मैं करूँगा इसे सबमिट, आप देखना वहाँ पे लिख करके आ जाएगा डन। डन मतलब समथिंग ग्रीन टाइप का होता है, मैं बताता हूँ, लाइक यहाँ पे टिक आ जाएगा, ठीक है, और मेरा टेबल यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। ये देखो टिक आ गया, यहाँ मेरा टेबल क्रिएट हो गया सिंगर्स। मैं सिंपली इस पर क्लिक करूंगा और मैं टेबल के अंदर आ जाऊंगा, ठीक है। और यहाँ पे आप इसको सिंपली ऐड कर सकते हो टेबल, यहाँ से भी टेबल आप ऐड कर सकते हो, ठीक है। सिंपली बना सकते हैं हम यहाँ से और टेबल्स, या फिर आप टेबल के अंदर जा करके जस्ट लाइक दिस, मैं मैंने क्लिक किया टेबल के अंदर, ठीक है, टेबल के अंदर आ गए। यहाँ पे आके आप डेटा पे क्लिक कर सकते हो। आप डेटा पे क्लिक करना, यहाँ पे आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, इंसर्ट करते हैं ना रोज। अब इंसर्ट क्लिक करोगे, आपको यहाँ बताना होगा सिंपल में कि इसका फर्स्ट नेम क्या है, लास्ट नेम क्या है सिंगर का, ठीक है। फिर आप लाइक इसी टाइप की चीज़ें आपको यहाँ पे फिल आउट करनी है, ठीक है। तो ये डेटाबेस इंजीनियर इंजीनियर का काम है, आप टेंशन मत लेना। मैंने आपको बताया बस एग्जीक्यूट कैसे करना है, आपको आना चाहिए कि आपको करना कैसे है। वो आपको कोड लिख के देगा, आपको पता होना चाहिए कि एग्जीक्यूट कैसे होगा, कोड कहाँ जाएगा, ठीक है। और मैं आऊँगा वापस से बाहर, हम आ जाते हैं डिटेल स्टेटमेंट के बाहर और पैनल पे क्लिक करेंगे सिंपली, और यहाँ पे आपको जो मिलेगा एक दिस वन, इसको मैं करूँगा सिंपली सेलेक्ट और अंदर जाके इसे कर देंगे डिलीट इंस्टेंस को, क्योंकि भाई ठीक है सैंपल है बट हमें नहीं चाहिए, सैंपल भी नहीं चाहिए, ठीक है। तो मैंने किया डिलीट इंस्टेंस और इसका आपको नाम डालना होगा, नाम डाला मैंने किया डिलीट, तो ये आप डिलीट करना मत भूलना। तो मैंने लिखा था ना कि ड्यूरिंग द लैब, तो ये मत भूलना डिलीट करना, जैसे मैंने डिलीट किया है, ठीक। ये डिलीट करने के बाद क्या होगा मैं आपको बता देता हूँ। इसके बाद जब हम जाएंगे सीधे, जब हम इस पैनल पे जाएंगे तो हमें ये लिख के आएगा। अब यहाँ पे फ्री टायर नहीं लिख के आ रहा है, ठीक है, फ्री टायर नहीं लिख के आ रहा है, आप सिंपली कह रहा है क्रिएट अ प्रोविजन इंस्टेंस, और इसके हम ऑप्शंस देख लेते हैं, बनाने की जरूरत क्या है, सेम चीज़ थी आगे की, ठीक है। यहाँ पे आपको नाम डालना है, वही आईडी अपने आप बन जाएगी यहाँ पे, ठीक है। और रीजनल या मल्टी रीजनल ये आप देख लेना, आपकी जरूरत जितनी ज़रूरत हो, ठीक है। और हर रीजन पे तीन जगह पे, एशिया में टोक्यो, ओसाका, सियोल में है, क्योंकि मुंबई में नहीं है, दिल्ली में नहीं है, टोक्यो, ओसाका और सियोल में। अगर आप एशिया करोगे चूज मल्टी रीजन के लिए तो आपको यहाँ पे मल्टी रीजन की फैसिलिटी मिलेगी, ठीक है। और ये देखो इसकी availability रहती है 99.999%। मतलब मैं बताता हूँ वैसे बेसिकली क्या होता है ना कि एक महीने के अंदर आई गेस मुश्किल से कुछ सेकंड्स होते हैं जो आपको नहीं मिलेंगे, शायद 26 सेकंड और समथिंग ऐसा कुछ होता है कि उस उतना आपको नहीं डाउन रहेगा। एक महीने में कुछ सेकंड अगर डाउन रहता है उतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी गूगल लेता है कि अगर ये उतने सेकंड के अलावा रहा, ठीक है, तो उसका कंपनसेशन मैं करूँगा, मतलब गूगल करेगा, ऐसा वो बोलता है, ठीक है। यहाँ पे आप चूज़ कर सकते हो, अगर आप रीजनल कर दोगे तो चीज़ें चेंज हो जाएंगी। और यहाँ पे आपने कर दिया हांगकॉन्ग, अब देखो यहाँ पे क्या पड़ रहा है आपको 1.26 पर आवर। अगर मैं मल्टी रीजन कर दूँ और एशिया कर दूँ सेलेक्ट, अब 3.90 पर आवर, ठीक है, डॉलर्स में। और ये हमने बात करी थी कि प्रोसेसिंग यूनिट्स कितनी होती हैं एक नोड के अंदर, 1000। अगर मैं आपको नोड की बात करूं तो यहाँ पे एक नोड की बात आती है तो कितना टेराबाइट है, 4 टेराबाइट, ठीक है। अगर मैं यहाँ 2 कर दूंगा तो आप देखो यहाँ पे 8 हो गया, अगर मैं यहाँ 3 कर दूंगा आप यहाँ पे 12 हो गया, ठीक है। मतलब 4 के मल्टीपल्स में बढ़ता है बेसिकली। मैंने यहाँ 3 कर दिया, यहाँ देखो ग्यारह डॉलर पर आवर और zero point six five G B per month के हिसाब से चलता है, ठीक है। और ये बेसिकली था, ये इसकी आ, कुछ गाइड लिखी है, लाइंस लिखी है, तो यही है। आप यहाँ से भर दोगे, जैसे क्रिएट करोगे आप वापस आ जाओगे डेटाबेस के अंदर, फिर वही आप डेटा अपना एंटर कर लो लाइक दिस, ठीक है। मैंने फिलहाल इसे कर दिया कैंसिल और हम आ चुके हैं बाहर। और आई गेस आपको वीडियो समझ में आ गया होगा, क्योंकि इतना डिटेल में शायद ट्रेनर आपको नहीं पढ़ाएंगे, आपके स्कूल वाले टीचर आपको नहीं पढ़ाएंगे, तो ठीक है। अगर आपको समझ में आ गया है तो चैनल पर नए हो तो आप सब्सक्राइब कर दो, पुराने हो तो लाइक कर दो, कमेंट कर दो, मुझे अच्छा लगता है। सो ठीक है, अपन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अपना ध्यान रखना, अपनी फैमिली का भी ध्यान रखना। See you next time.